Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे झटपट कुछ ही मिनटों में और बहुत ही आसानी से बनने वाली matar pulao की रेसिपी। इस matar pulao को हम Pressure cooker में बनाएंगे, इसलिए हमने यहाँ पर तीन tbsp तेल गरम कर लिया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ खड़े मसाले। खड़े मसालों में हमने यहाँ पर लिया है हाफ टी स्पून जीरा, एक दालचीनी का छोटा टुकड़ा, दस काली मिर्च, एक छोटी इलायची और एक बड़ी इलायची। तो बड़ी इलायची को हमने इस तरह से खोल कर ले लिया है, इससे pulao में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे दो चुटकी हींग और इन खड़े मसालों को तेल में कुछ सेकंड्स के लिए सोटे करेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। तो हमने एक इंच के अदरक को छील कर इस तरह स्लाइसिस में काट लिया है। साथ ही में हमने चार से पाँच लहसुन की कलियां ली और उसे भी स्लाइसिस में कट कर लिया और चार छोटी हरी मिर्च को बारीक काट लिया है। अगर आप इस pulao को थोड़ा और स्पाइसी बनाना चाहते हैं तो छोटी हरी मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। लहसुन का कलर चेंज होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। तो लहसुन का कलर हल्का चेंज होने तक हमने इसे तीस से पैंतीस सेकंड के लिए फ्राई कर लिया है। और इस स्टेज पर हम इसमें काजू ऐड करेंगे। काजू यहाँ पर बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप ना ऐड करना चाहें तो स्किप कर दें। तो दस से बारह काजू ऐड करने के बाद इनको भी तेल में थोड़ा फ्राई कर लेंगे। तो काजू को हमने तीस से पैंतीस सेकंड के लिए थोड़ा फ्राई कर लिया और अब हम इसमें मटर ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर डेढ़ कप मटर लिए हैं। अब हम गैस की फ्लेम को हाई करके हाई फ्लेम पर मटर को तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो मटर ऐड करने के बाद हमने मटर को तेल में दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लिया है। और इस स्टेज पर हम इसमें pulao के लिए पानी ऐड करेंगे। तो जितने हम चावल लेंगे उसकी डबल क्वांटिटी में पानी ऐड करेंगे। तो हमने एक कप चावल लिए हैं, इसलिए हम यहाँ पर दो कप पानी ऐड कर रहे हैं। मिला लेंगे इसे और हाई फ्लेम पर इस पानी में एक उबाल आने देंगे। पानी के अच्छे से बॉईल होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे सोक किए हुए बासमती चावल। तो हमने एक कप बासमती चावल को पानी से अच्छी तरह धोकर पंद्रह मिनट के लिए भिगो दिया था। चावल ऐड करने के साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला। साथ ही में हम यहाँ पर ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक या फिर एक टीस्पून भर के नमक ऐड कर दें। और इसी के साथ हम इसमें एक टीस्पून नींबू का रस ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप चाहें तो इस स्टेज पर एक चौथाई टीस्पून जितना काली मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और अब Pressure cooker को लीड से कवर कर देंगे। हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो करके लो फ्लेम पर pulao को पाँच मिनट के लिए और पका लेंगे।
एक प्रेशर आने तक हाई फ्लेम पर और लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक पकाने के बाद गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके इसके प्रेशर को खुद से रिलीज़ होने देंगे और लीड को खोल लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर हमारी matar pulao बनकर बिल्कुल तैयार है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखा आपने इसकी रेसिपी कितनी आसान है और कुछ ही मिनटों में इतनी मज़ेदार pulao बनकर तैयार हो गई। इस matar pulao को आप अचार, दही के रायते या फिर दाल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो अब हम इसमें गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर देंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी matar pulao बनकर तैयार हुई है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान, सिंपल और यूनिक रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। ये तो हमने आपके साथ शेयर की है इंस्टेंट Pressure cooker में बनने वाली matar pulao की रेसिपी, लेकिन आपने अभी तक हमारी मसालेदार matar pulao की रेसिपी नहीं देखी है तो इसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।